हेलो मित्रों, आज की कविता का सिर्षक है, मैं किसी की सुनता नहीं हूँ तो मित्रों, अगर जित नहीं है, तो कुछ भी नहीं है फिर तो हम वहीं हैं जो सब है, जिन के पास सपने भी बहुत हैं और वे कभी पूरा नहीं कर पाए और उनके पास कहानिया भी बहुत है, अरे अगर चुना है, तो चलो अगर निकले हो, तो मिलो, बस इतनी सी बात है क्यूंकि अगर सपनों से समझावता हो गया ना, तो समझ लेना कि जो तुम हो सकते थे, वो तुम खुद अपने आपको होने नहीं दिये इसके लिए तुम खुद जिम्मेदार हो, यू आर रिस्पॉंसिबल, और आज की ये कविता सिर्फ उनके लिए है, जो सपने की उडाने भर रहे हैं, हजारों मुस्किलों के बाद भी, हजारों अडचनों के बाद भी भीतर कुछ कर गुजरने की आग है, और फिर कुछ ऐसा है, तो कुछ कहां सुनाई देता है तो बस वो तो सिर्फ यहीं कहते हैं, तुम हर तरफ काटे बिछा दो, कुछ बड़ी अडचन लगा दो जो राह मैंने थामली बिन तय किये रुकता नहीं सपनों की जब बात हो, मैं किसी की सुनता नहीं मैं किसी की सुनता नहीं हो मेरा हारना तय है तुम्हारा जीतना माना मेरा हारना तय है तुम्हारा जीतना उचाई या तेरी है मेरा तूटना लेकिन कभी ये बात भी मेरे लिए मत भूलना खेले बिना ही खेल में हतियार मैं रखता नहीं हूँ सपनों की जब बात हो मैं किसी की सुनता नहीं हूँ सच है पूरी उम्र भर हासिल नहीं कुछ भी किया है पर सुना है पता वहीं है जिसने सब कुछ खो दिया है हारने का दुख न कर क्या हारना क्या जीतना मंजिले मुझे मिल जाएंगी मैं अगर थमता नहीं हूँ सपने की जब बात हो मैं किसी की सुनता नहीं हूँ किस्मत कहां से साथ देगी तुम अगर बैठे रहोगे जो लिखा था वो मिल गया बेवजह रटते रहोगे जो नहीं देखा कोई उन कागजो को तुम संभालो उन कागजो को तुम संभालो रासते मैं ढालता हूँ मैं रासते चुनता नहीं सपनों की जब बात हो मैं किसी की सुनता नहीं हूँ तुम हर तरफ काटे बिछा दो कुछ बड़ी अडचन लगा दो जो राह मैंने थामली है बिन पय कि ये रुकता नहीं मैं किसी की सुनता नहीं हूँ टेक केर दोस्तों थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो और मित्रों इसी तरह की मोटिवेशनल कविता मैं आप लोगों को सुनाता रहूंगा और प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और मेरे उच्छा को बढ़ाते रहें ताकि मैं आप लोगों के लिए नई नई कविताएं लेकर आता रहूंगा और आपको सुनाता रहूंगा जिससे आपको मोटिवेशन मिलेगी थेंक्यू थेंक्यू सो मच्च धन्यबार मित्यू